प्रक्राइब करेंगे तुम्हें पड़ लेकर बड़ा आदमी बनना है तरक्की करोगे तो मेरा ही नाम रोशन करोगे ना लेकिन पापा मैं स्कूल जाना ही नहीं चाहता मुझे बिल्कुल भी वज़ा नहीं आता यह गलत बात बहले अपनी पढ़ाई खातम करो फिर पूरी जिंदगी मज़े करो मा तो मुझे डॉक्टर बनाना चाहती है अच्छा अपसा रास्ता लेना है कल छत पर हम आपस में क्या बात कर रहे थे याद है न तुम्हें जो दिल मॉह आए फिर उसके बाद जो तुम त्य करोगे ना उसको पूरा करने के लिए मेहनत करना और यही कड़ी मेहनत तुम्हें साटिस्फाक्शन दिलवाएगा फिर उसके बार बार केक मारने के बाद स्कूटर ने सास लेनी शुरू की थी मेरे दिमाग में मेरे पापा की यही आखरी तस्वीर है वो एक इमानदार सरकारी कर्मचारी थे जो अन्याय को बरदाश्ट नहीं करते थे सर क्या हुआ सर क्या हुआ सर पुलिस को फोन कीजिये सार ये पंद्रा मिनिट के अंदर ही उन्होंने पापा की जिन्दगी जीन ली सत्या को घर ले जाने आया हूँ सत्या चलो ने पापा को लोगोंने कफन मे लपेट कर द्रूमीन पर लिटा दिया था है उसके बाद मैंने काफी कुछ देखा लेकिन अतना सर मुझW मर किसी का नहीं हूँक गोद्श तुम्हें गेंग्स्टर का मतलब मालूम है अगर। नहीं जानते पापा भी नहीं कि तुम्हारे बापा एक इमानदार इंसान थे सत्य चलो हाना खालो उनकी मौत जाया नहीं जाएगी आज कल सच्चाई की आवाज दबा दी जाती है तुम्हें अपने बाप की मौत का बदला लेना है अपने बाप के कातिलों को जिन्दा नहीं छोड़ूगा मैं सिर्थ 13 साल का था और सोच रहा था जिस आदमी ने मेरे पिता जी को मारा वैसे तो बहुत है मैं उन सब को खत्म करके ही चैनल लूँगा या फिर मैं भी उन्हीं में से एक बन जाओंगा बदला लेने के जनून में मैं उस दो राहे तक पहुँच गया जहां से एक रास्ता भलाई का थ और दूसरा बुराई की तरफ जाता था आगे ऐसा समय आने वाला था जब मुझे इन दोनों में से एक को चुनना था स्कूल खत्म हुआ दिन हावा की तरह उड़ने लगे मा ने भी मुझे डॉक्टर बनने के लिए जोर नहीं दिया पांच साल बात तो तो कुछ भी सत्ता चुना था सत्या तो यह क्या है मैं अंजानों को नाम नहीं बताता है विक्टर हम मैं समझ गया है तुम मैथियो गैंक से हो ना अब बॉल भाए के लोग आज तुम्हें टप काने का प्लान कर रहे हैं पुशिया रहाना सब्चे कि अब अब है आख अब कर दो जब्चान के वह अब आख अब है अब और अब अब है आख वह गए है है अब देबाद सच थी मुझे मारने सर्फ हाट लोग आयो क्या लुख चकल journals अउऔ आप उलए भुख हम और डेक्झे दूल मैं हुँे तुछ皆्यों तुछ! कर दो चर सकतर slब दो जग्हें hesitने कि अ अ इज, कर सकतर कि बास, कर Hein, कर माथ इंट कि इसे देखे मुझे आठ महीने हो गए मुझे देखकर इसकी शकल देखने लाइक होगी काई रे मेल्या फुला जी आत डुनली आत पन याली झाल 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 do झाल कुछ झाल कुछ पखे उबड़ी झाल नमस्ते वाई सत्या विक्टर बोल क्या बात है सत्या के बारे में सब पता किया है पुरा बैग्राउंड चेक किया है सब ठीक है वाई एक से गाम नहीं चलता है वक्का है तो बात कर हो जगता है पुलिस का आपमी और माइक चुपा के लाहत हो मेरा दोस्त भी ऐसे फसा था पहले मैं इसे पूरी तरह से चेक करूंगा भाई चल बात उठा रहे हैं सलीम जरूरत नहीं है मैं पूरा चेक कर चुका हूँ इसको चेक करके अच्छे से पक्का कर लेते न क्यों विक्टर सिर्फ वहां चेक नहीं किया तुझे देखना है तो मैं तो मेरे पास नहीं है लेकिन इसका डंडा ज़रूर है तुबेच जा बैठ जा बैठ जा है जिल में कितने साल दा चार साल तक कई के लिए गांजा को केन अथियार और एक पुलिस वाले को जान से मारने की कोशिश भी की थी उसी के लिए सजा हुई थे पर तो उसकी चान नहीं ले पाया ना ले लेता है हाँ हाँ भाई हम एक दूसरे को छह महिने से जाते हैं अपनी क्या जमती बहुत है एना सत्य है आप भी तो एक आदमी ढूंड रहे थे ना यह क्या गाड़ी चलाता है कमाल है गाड़ी में बैठता है तो गाड़ी बदल देता है हमें इसकी जरूरत है भाई बहुत काम रहे हैं और भाई यह है मैथ्यू फादर मैथ्यू जो एक पादवी था करीब 13 साल तक यह चर्च को अपनी सिवाएं देता रहा और उसके पीछे उसका एक दूसरा चेरा भी छुपा हुआ था एक खतरनाक इंटरनेशनल माफिया इसका ओगन ट्रांस्प्रांट का रैकेट कस्टमर्स इनको मुँ मांगी कीमत देने को तयार रहते हैं इसलिए इनका धंदा बहुत बढ़ गया है मैथ्यू के गैंक का एक खास आद्मी है वो है विक्टर और ये सक्ट्या गैंस्टर मैथ्यू का ड्राइवर है क्सक्टलिए वाल चेटर विक्तर पाल आकर चारले को थो हुआ। कि अधिकर सत्या चल्ड विक्टर खाब चल्दे इस बिल्ले को हमने एक शेर को खुश करने के लिए पकड़ा है अभी शेर आया है का देख ले बता चल्दी ने तु गोली मादूगा बास आएगा तो तेरी चंब्री उधेड़ देगा बता चल्दी मेरे कुछ के बारे कुछ और लिवर कहा रखा है और ना मैं तेरा लिवर निकाल दूगा बता वेलकम बॉस मैठील कहा है वो हाँ वही है कहा जाएगा सब उगल देगा आया विक्टर आजा सत्या वाही रोख अबे साले बहुत शॉक चड़ाए ना तुझे लिवर चुराने का बता कहां रखा है साल अगर आप उनको वो अर्गेंस नहीं मिले ना तो आप उन तेरा ओर्गन निकाल के कुछ तो को खिला देगा संजा तेंशन नहीं लेने का बहुत था ने चल ने चल विक्टर क्या होगे उसको सत्या क्या कर रहा है तो सत्यदेव डेपीटी कमिश्णर क्राइम ब्रांच बिना कोई होश्यारी के अच्चुप्चाप ऐसा ही खड़े रहा हो जब तक मेरी टीम यहां ना पहुँच जाए तुम इन लोगों जितने बुरे नहीं हो पर गुनेहगार तो तुम भी हो जेल में तुम्हे मैंने इसलिए बचाए कि तुम्हारे जरीए और्गेंस केस राइकट को पूरी तरह से खत्म कर सकूँ यह मैथ्यू मेरा में तागट था पर मेरी किसमत देखो मगैंबो के साथ मुझे कबपर भी मिल गया थैंकि विक्टर करेंस देखो कर दो करेंस राइक करेंस कर दो कर दो लाद देने, लुष लुष। लाद देने, लुष। और ये है सत्या अब विक्टर जेल में है अगर मुझे उनके साथ देखो तो गलती से भी मुझे मार मत देना ठीक से देख लो मुझे इट्समी सत्यदेव ये वो दुरहा है जहां से एक रास्ता भलाई की और जाता है तो दुसरा नर्क में धंके देता है मैंने तुम्हें इसने छोड़वाया है कि तुम्हें ये दंदा छोड़ो अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो कोई भी दाकत तुम्हें मौत से नहीं बचा सकती तुम सोच लो एक एक कर के मैंने लोकल भूलों को तलाशना शुदू किया और जो जो मिलता गया उन सब को जेल में भरता चला गया जिससे कई लोग मेरे दुश्मन बनते चले गए बहुत उप रहे तो आजकल पुलिस वालों के साथ मैं कभी भी डील नहीं करता है डैनी ने बताया मेरे को सब हाज जोड़ता है लफड़ा नहीं मांगता है मेरे को क्रिश पैसा लेते जाओ गंदेते जाओ बात मालो या डैनी का पता बता दो तुझे पता चाहिए है सद के देव IPS तो खोद को गैंक्स्टर बताता है ना ये रहे तरी फाइल खतम कर दू से मार दू यहीं पर मार दू से रोकिये मत मुझे इसे उबर लेकर चलो सब्सक्राइब बचार तक बचिया ऐसे नकली फाइले तो मैं भी तुम्हारे लिए बना सकता हूँ ऐसे वक्त पर मैं तुमसे तीम बाते कहना चाहता हूँ पहली बात मेरा तुम्हारे साथ उपर जाने का कोई मूद नहीं है साथा पागल है अब दूसरा जोग किसे ना दे दूसरा जोग तेरे उपर है कुट्टे मेरे उपर पहुचने से पहले तू मरेगा मेरी क्रिस्मस तुम ही सत्य देव हो ना? हाई, नाइस मीटिंग यू आइम आजी सी पी रिचर्ड हाँ, वैसे तुमसे एक बात पूछनी थी वो लिफ्ट में डैनी को निप्टाने से पहले मैंने सुनाए कि तुम उससे तीन बाते कहना चारत है दो तो मैं जानता हूँ लेकिन वो तीसरी बात नहीं जानता हूँ जा वो ये थी कि किसी को उपर पहुचाने के लिफ्ट के जगा सीडियां भी उसकर सकते हैं वहाँ बाहर लोग क्रिस्मस मना रहे हैं और मैंने तुझे रोक लिया है इसलिए मैं क्रिस्मस के साथ साथ दीवाली के पटाके भी फोड़ोंगा वहाँ, क्या पटाका फोड़ा देव में रुको मुझे जानते हो हुआ जानता हूँ नाम कहा है तेरा, सत्य देर जो कभी मेरे बाप का बॉड़ी गार्ट हुआ करता था देख, तुझे तेरा हिस्सा मिल जाएगा मुझे जाने दे, बागी मेरा बाप समाल लेगा ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के बेटे हो तो अपने बाप से कहना, पहले तुम्हें समाल कर रखे परेस्टिम क्या, आरे सुनो तो ये बाग याद रखना, वो रेपिस्ट है मुर्डरर है, गैंस्टर है वो ट्रेन से उदर कर दो नंबर भीट से निकलेगा बहार अरुन होगा अरुन ने छोड़ा तो पांडे मिलेगा अगर पांडे से बचा तो मैं मिलूँगा ओके सब कौन सिस्टन का है तू किसी स्टैन का नहीं हो, अपनी ड्यूटी पर हो क्या कहा तुम घबड़ाओ नहीं जो कोई आटो नहीं मिल रही है तुम मना मत करना प्लीज सॉरी मैडम, आटो खाली मिली है मुझे अरजिंटल जाना है मैडम, कोई दूसरा आटो ले लीजे मुझे आपको जरूरी काम करना है इससे जरूरी भी कोई काम है क्या आशकल मर्तों में कोई इंसानियत ही नहीं बची है प्रेग्नेंट और्तों को भी कोई मदद नहीं करता रेदिए रेदिए वूप उसकी इस हरकत ने थैंक यू मेरे दिल में जगें बना ली थी पर उसके बाद में उस नड़की से नहीं मिल पाया पांडे ने उसे ठिकाने लगा दिया सर थैंक गॉड तो आप घर पे हैं क्या फ्रेंड है अपुन बाहर तो आईये सर गोल्डन राजनाम है नमस्कार सर घर के बाहर ही रहो बिना जाने की मैं यहां क्यों आया हो आप तो नाराज हो गए यहां तुम भलाई के काम के लिए तो नहीं आयोगे बैठिये तो सही जानता हूं आपको बहुत टेंशन है आप लोग अप उनको खतम कर देना चाहते हैं पर सुना है कि अगर आप चाहें तो उस हिट लिस्स से मेरा नाम हटा सकते हैं एक करोड़ भी साथ लाया हूं एक करोड़ कल दे दूंगा अप उनको यकीन है कि आप ये बात समझ जाएंगे बेटी की शादी के बाद तो भूली गया काट दे न अगर अरेस्ट हो गया तो बेटी की शादी में बहुत पेस् में फालतों में तो गेहूं के साथ घुन की तरह पिस गया है घुन हूं मैं घुन मत समझो सत्यदेव इसी भी पांडियन को तुमने मालपूरा में मारा था शेहर के सारे कॉलेज स्कूल के बाहर तुम्हारे ही आदमी ड्रग्स बेचते हैं सॉलेक कमीने सचाई चान्त हो मै थीक है पैसे लेकर आया हूं कलोर दोंगा जितना चाहो उतना इसे गलत मत समझना जिन्दगी में चितना भी जोखी मुठाल या चितनी भी वहरत कर लो तुम उतना नहीं कमा सकते जितना मेरे ग्यांग एल चोटा सा घौर का कमा लेता है पैसे कि पिना जिन्दगी बेकार जानता हूं मैं, तुम्हें जब भी जरूरत पड़े, कहो, मैं दूंगा, बहुत पैसा है, हिटलिस से ना मटवा दो, पस इतना ही, मैंने सुना है कि तुम्हारी आवकात, दो कोड़े की भी नहीं है, किसने कहा यह, एक मरावा घोड़ा भी, पूरे सवा लाग का होता है, सु पार रखा है, या कैमरा किदर रखा है, या अपने बीछे निउस चानल को साथ लेकर आए हो, एए, चीचे, क्या बूल रहा है, तुम भरोसे के लाइक नहीं हो, राज, चलो कपड़े उतारो, प्रूव करो कि ऐसा नहीं है, पैसा दो मैं कहीं और ले लूँगा, समझ क्या चलो, शुरू हो जाओ, तुम्हें नंगा होते वे देखकर मझे शर्म आएगी, मेरा कॉंस्टिबल आएगा, उसके चेक करने के बाद फिर मिलूँगा, सल्वम, जी सर, आज तुम लेट आय थे न, जाओ सजा भगतो, सर आब अपनी शर्ट पेंड उतार दीजे, और तू भी, कई बनियान में तो क्यामरा माइक नहीं चुबाया, हाँ, सर, माइक क्यामरा कुछ भी नहीं है, है, क्या करें सत्य देव, रगो, तुम अपने आपको समझते क्या हो, मेरे ही घर में घुज़कर मुझे खरीदने आया हो, यही हो तुम, यूर नदेंग, सत्या, अएम पुलिस ओफिसर, डी सीपी सत्य देव, तेरी तरह नहीं हूँ जो गुंडा करदी के पल पर कानून का खुले आंपलात कारता है, गिर्मेंट मझे भरपूर तनखात है, बंगला गारी सब कुछ है मेरे पास, वहाँ घाड़ा वो कॉंस्टेबल अपने काम की वज़र से प्रोमोशन पाता है, वफादार है वो मेरा, पर तेरे गुर्गों को तेरे मरने के बाद मिलता है प्रोमोशन, वो सब तेरे मरने का इंतजार करते हैं, मेरा बाप बहुत कम पैसे कमाता था, लेकिन उसके मरने के बाद आज मैं हूँ DCP, तेरे मरने के बाद तेरे बच्चे सड़क पर भीख मांगते फिरेंगे, वो तेरे मुँपर थूकेंगे, सुले, सेलवाम, जी सर, अगर यहां इसमें भी रुका, तो इसे काट ड़नूगा, नाँ, गट आउट, चल सले, तफा हो जाए, त्या, तुरे, साब के बिल में हाट ड़ा है, निकल, कल बारा बची मैं खुद आपको तुझे रेस करने, चल जाए यासे, जलो निकलो यासे, पैसा कम नहीं था, तेरे पास तो ऐसे बहुत आते होंगे, मैं तो बस अपने दिल की सुनता हूँ ड़ाड, आप ही ने कहा था ना, और मुसीबत यह है, कि आप हमेशा साथ रहते हैं, तो घूस कब लूँ, तो मुसीबत मैं हूँ, दो साल बाद वो मुझे फेर मिले, लेकिन मुझे कहा था, जब फ्लैक तुमने खरीदा है, तो वरली के नाम पर रेजिस्ट्री क्यो है, जब कि इंस्ट्रॉल्मेंट्स तुम ही भर रही हो, पर मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बच्ची की कस्टडी मेरे पास है ना, इस शादी से मैं बस इतना ही चाहती हूँ, आम हैपी मनोज, ये तलाग बस बिना जखड़े के हो जाए, इतना ही काफी है, लेकिन मैं थे कुमारे अलिमनी के लिए भी आर्ग्यू करना चाहता था, चलो कोई नहीं, इसा सिर्फ हिंदी फिल्मों में देखने को मिलता है, पर असल जिंदगी में, एक ओटो बाला, दो साल के अंदर एक पुलिस ओफिसर बन जाता है, वाव, रेली, आम जोकिंग, अगले ही दिन, हास्पिटल के टीवी पर, मैंने आपको, नियूज में यूनिफॉर्म में देखा था, अचा, इसका नाम क्या है, इशा, आई बेबी, उस रात आप ही की वज़ा से इसकी जान बच पाई है, वरना पता नहीं क्या होता, अब कम आन, जाओगी बेटा, जाओ, आजा, फिर मिलेंगे, रिचर्ड, एक फोन नमबर निकाल सकते हैं, ये काम थोड़ा परस्नल है, शौर, अपराधी का नाम, जगा, नेटवर्क, पोष्ट पेड है, प्री पेड है, सब निकाल लूँगा, हेमानिका, आपको उसका नमबर क्यों चाहिए, क्या आप उससे भरतनाटिम सीखना चाहते हैं, और उसे उन ही से सीखना है, तब ही मैं पूछ रहा हूँ, मेरे घर के बगल में भी एक बच्ची है, वो भी उनी से डांस सीखती है, मैंने कई बार उसे वहां पर ड्रॉप किया है, कितना पका हूँ है, एक काम करो सत्या, अपने उस पडोसी का नंबर मुझे दे दो, वो मैं अपने पडोसी को दे दूगा, दुना आपस में कॉंटक कर हाई, मैं सत्यदेव, यह मेरा नफ़र है, सोच आपको हेलो कह दो, हलो, गुटु यह प्रुम्यू, वे इन टाच, है मानिका, है मानिका, मेरे साथ कॉफी भी नचाओंगे, जिब भी तुम मेरे ली कंगी लेट हो, क्या असाना उनता है, हाँ, बुरिस नचाप इना, है वुटु से चाप मदेदा है, हाँ, आपको जोडु से लेके जाए उसको, जोड़ाएज तो, प्लुक है को एच, अच तो, खोल किरेग देद्रको मै, लेचलभासाने को, जब गरीद साथ... हाई, बहुत अच्छी लग रही हैं दीरे-दीरे हम तकरीबन रोज ही मिलने लगे एक दिन वो बच्ची के साथ मेरे घार आई हाई, इसका, यह मेरा खा बैठो ला हमारी दोस्तिया में नस्दीकियों में बदलने लगी थी हम एक दूसरे की पसंद नापसंद जान रहे थे हम एक दूसरे के साथ बहुत बग बिटाते थे और ज्यादा तर ईशा हमारे साथ होती थी इसी तरह प्यार की खुश्मू के साथ चार साल गुजर गए और उस दौरान ओर्गिन्स का रैकट चलाने वाली गैंग अपना बिजनस बहुत तेजी से पहला रही थी जिसकी मुझे बनक भी नहीं थी काईगा भूख लगी है अहां लगी है मेरे साथ चल अच्छा खाना खिलाऊंगी ये लबगर ये नाम क्या पताया थे सुन्दरी और खाएगी हम अजजी बाद टेंशन नोको गिव एक काम करते हैं इसका ब्लड सैंपल लाब में टेस्ट करने के लिए भेज देते हैं एक करोड लगेंगे आपके पती के लिए लिवर डोनर मिल गया है उस डोनर का कुछ आता पता है डोनर का नाम तो नहीं बता सकती लेकिन उसने रिक्वेस्ट के लिया है कि बाहर में उसके बारे में कुछ न बताओं समय बहुत कम है मैडम जल्दी से फैसला कीजे चलो जितना जल्दी हो सके इसका ओपरेशन खतम करना है लिक्टर ने एक और क्लाइन भी जाया है उसका भी हार्ट ट्रांस्पांट करना है मिल पान के पैसे खाएंगे माली माल कमाएंगे जिस छोटे मोटे गुंडे को सत्या ने अच्छी रहा पर चलने के लिए जेल से रिहा कर दिया था वो आज ओर्गन्स रैकेट का माफिया बद गया और वो है विक्टर मनोहा इस तरफ सत्या और हेमानिका आप रोज मिलने ल साथी नजदीकियां भी बढ़ी यह नजदीकियां कब प्यार में बदल गए यह रसत्या को पता चला और हेमानिका को इतने स्मार्ट दिखोगे हुज शाक होने लगेगा कोई गलत रादा तो नहीं है न तुमसे शादी कह राता है विल यू मैरी में लोगों की बातों से परेशान हो क्या लोक अलब यू तू भी चाहती हो तू शादी कर लेती है न डर कैसा इशा इशा तू किसी किसी और की बेटी है वो यही डर है कि अलगर हमारे बच्चे हुए तो तू मेरा दिल दुखा रही हो आइंदा से तुम ऐसा नहीं सोचोगी सत्या इम सॉरी मेरा मतलब इशा सिर्फ तुमारी है तुम सिर्फ मेरी हो और अपसे इशा हम दोनों की है वो तो बहुत पहले से मेरी बेटी है जानती हो जब पहली बार कोट में मैंने उसे गोद मिलिया था तभी से सोच रहा हूँ सिक्स्त से वो अच्छे स्कूल में जाएगी उसके लिए हमें रोज रोज अप्लाई करना होगा लाइन लगानी होगी लगाएंगे उसके बाद अगर स्कूलिंग खत्म होने पर उसने बाहर जाकर पढ़ने के लिए कहा तो पहले हम उसे मना करेंगे पिर भी उसने जिद की तो उसके लिए थोड़े-थोड़े पैसे बचाएंगे, वो भी आज से, और भेजेंगे, पढ़ने के लिए, मेरी सैलरी तो जानती हो ना तुम, और मैं गोश नहीं लेता, कभी लूगा भी नहीं, ये मैंने इसलिए कहा है, कि तुम मुझसे कभी असी उम्मेद मत करना, और ये मेरा वादा है, कि इशा के अलावा हमारा दूसरा बच्चा नहीं होगा, चाहे मेडिकल शॉप के कितने ही चक्कर, क्यों ने लगाने पड़े? और ये ओ था, जिसका चेहरा भी याद नहीं, इशा के पैदा होने कभी वेट नहीं किया उसने, लेकिन तुम ने तो इसलिए तो कह रहा हूँ, हाँ कह दो ना तुमसे बात करने का कोई फैदा नहीं है, जाका देखता कोई बज़र्ग है तो बेबी गा, इशा मैला, जरा अपनी मा को समझाओ, कि मुझसे शादी करने के लिए राजिया हो जाए, बोलो के लिए हूँ तुम सच में से लिजाओगे? क्यों नहीं? तुम्ही भी तो तयार होना है, ये तुम्ही एक मिनिट भी नहीं छोड़ती इसलिए तो ये मेरे दिल का टुकडा है मुझे तयार होने में सिर्फ 20 मिनिट लगते हैं इसके जागने से पहले मैं रेडी हो जाओगा तुम्हें रेडी होने में दो गंटे तो लगी जाएंगे इसे मैं ले जाता हूँ इसकी ड्रेस रखती है ना? और शूज? सब इसमें है, इसे उठा दोगे तो ये खुद रेडी हो जाएगी गुर्ण मैं ले आउँगा इसे, मेरी जिम्मेदारी है अकल मिलते हैं अपनी शादी में अपनी शादी में अपनी शादी में तुम भी रहना खिलो रहनु इशा बीबी मेरे आने तप तुम भी रहना ठीक यूल बी ओके माँ दिलो, छूलो, दिलो वूलो, प्ल भी रहना सब मल्टिपल इंजुरीज, कट्स, स्लाशेज, सारे शरीर पर रहें यही इनके पापा के साथ भी हुआ है बेरहमी से मारा गया है इनकी बॉड़ी को घसीट कर यहां पर लाया गया है सर, हम बाहर इंतजार कर रहे हैं आप खुद को समझा लिया मेरिजां तुमी सोरी मामा किदर चली गई? छे साल की जिस बच्ची का सब कुछ चला गया हो उसे कैसे समझाओं कि अब वो अपनी मा को कभी नहीं देख पाएगी क्योंकि वो अब इस दुनिया में है ही नहीं जिसने एक काम किया था मैं उसे जिन्दा गार देना चाहता था लेकिन इशा को अकेला कैसे छोड़ता? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था एमानिकान ये इशा को कभी अकेला नहीं छोड़ा था मैं भी हम इशा उसके साथ रहूगा हुआ हुआ है सर वो तो काफी वक्त से इंडिया में है नहीं सुना है कि वो तुबई शिफ्ट हो गया है और नहीं उसका उसके फैमिली के साथ कोई कॉंटाक्ट है जेल से सूटने के बाद हमारे बास उसका कोई रेकॉर्ड नहीं है सर में अभी में कोशिश कर रहा हूं तो कुछ और इंफोर्मिशन मिलेगी तो आपको फोन करूंगा थैंक यू क्या हुआ डर लग रहा है कि मैं हूँ ना सूच हूँ कि आओ रिचर्ड मैं बाहर जा रहा हूं दो गंटे में आऊँगा ख्याल रखना ख्याल रखना बस फोड़ा और आगे जाके रुपतो पापा पता अपको क्या चाहिं हो रहा है अभी जाएगे जिए तो तरी साथ दर्वाजा नहीं को लेगी नहीं ऐसा कुछ नहीं पापा तब आजा ठीक है चल जाओ चिंदाबतकर जो बैट़ एः तिसे जा उसके लोग तुम्हों सब्जाओ मैं आसवाई लोगा प्यूद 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 यृज तेरी ललाई मुझसे थी, तो मेरे परिवार को क्यों खसी था, तुन्हें कलते कि राज, बहुत बढ़ी कलती, है, किसे भेजा था तुन्हे, यह तो खुद आया था, बोलना, सत्या, दिल से काम लेता है तो, कभी अपने दिमाग का भी इस्तिमाल किया कर, मालो कि उ मै था, तो क्या मै उसे कबूल कर लूँगा, और तो मुझे गोली मार कर यहां से बचके निकल जाओ के, तु कबूल करे या ना करे मैं तुझे फिर भी गोली तो मारूंगा ही, कमाल है, मार दोगे तो कैसे जान पाओगे कि मैंने मारा था या नहीं, असली कातिल मारेगा तभी तो उसकी आत्मा को शांती मिलें तो, पापा कहा है, चलो देखते हैं, आज इसे पहले कौन मारता है, यह पेवकूफ, अलगण, तेरे पाज दिमाग है यह नहीं, भाई मैं मार दूँ, तु भाईरे, मैंने कहा है तुझे मारने को, या दे तुझे वो तिन, जब मैं तेरे घर पे आय था, और तु ने मुझे नंगा करके निकाल दिया था, तब से तेरी हरकत पर मेरी नजर थी, और उस लड़की पर भी मेरी नजर थी, उसकी बेटी को भी मैं जानता था, जब तुम्हारे आत्मी यह पता लगा रहे थे, कि उस लड़की के मरडर में मेरा हाथ है या नहीं, वो भी मैं जानता था, धनुष कोडी में श्रात करने के बाद, तुम मदराई में हो, और संगम होटल के रूम नंबर 203 में रह रहे हो, यह भी मैं जानता था, और तुम इस समय आओगे यह भी मैं जानता था, पता है यह सब मैं कैसे जानता था, मुझे यह सारी इंफर्मेशन तुम्हारे आत्मी ने दी थी, तुम्हारा वफदार जो एक पहिमान निकला, नाम मत पूछना, क्योंकि तुम्हें एक इमानदार आत्मी हो, यह तिल अच्छा लगता है तुम पर, पता है तुम्हें, तुम्हारी प्रेमिका को मार कर मैंने अपने दिल की बडास निका लिया, मन शान्त हो गया, यह अब उनका स्टाइल है, पत्ता ले लिया मैंने, सत्यदेव, अब तुम्हारी बारी, पर तुम्हें मैं मारूंगा नहीं, सिर्फ इसलिए कि तुम अपनी मंगेतर की याद में तडप तडप कर जी हो, कहा था ना, साब के पिल में हाथ मटन, हाथ मन गोड़ों कि रहे, हाथ बारू साइ, काने ने पाए, कहाँ पर गए है, तेरी जान तुम्ही सौप्रेम, तुम्ही सौजाओ, वो मुझे बिना बताय नहीं जाती थे, कहरे उसे, हाथ हाथ अबाच जाओ अबाच जाओ अबाच जाओ मुझे वो पल्याद आए, जब मैंने उसे आखरी बार देखा था, अगर आज मैं जिन्दा हूँ, तो उसकी बज़े सिर्फ ईशा है, जिसके एहसास ने मुझे मौत से लड़ने की ताकत दी। अबाच जाओ अबाच जाओ अबाच जाओ अबाच जाओ अबाच जाओ गोल्डन राज की घिनौनी हरकत की बज़ा से मैं डर गया था और मैंने फैसला किया कि मैं पुलिस की नौकरी छोड़ कर इशा को लेके कहें दूर चला जाओंगा अब वो मेरे लिए सब कुछ थी और मैं उसके लिए और मैं उसे अपनी कमजोरी नहीं बनाना चाहता था मेरे उपर किसे के जिम्मेदारी है सर अब मैं ये पुलिस की नौकरी नहीं कर सकता मैंने नौकरी छोड़ी और आगे के साल इशा के नाम कर दिये मेरी ही वज़ा से तो वो दुनिया में अकेली रह गए थी पर इससे भी बड़ी एक और वज़े थी क्योंकि उसके अलावा अब मेरा और कोई नहीं था अगली कर्मियों की छुट्यों में खूंबने के लिए अगली कर्मियों की छुट्यों में घूमने के लिए हम बहुत दूर जाएंगे इस्ट से वेस्ट तक यहां से हिमाले तक अगर जिन्दगी के असली रंग देखना चाहते हो ना तो किताब से बार आओ जगय जगय पर जाओ अलग अलग तरह के लोगों से मिलो तभी तुम सीख बाओगे की जिन्दगी कितनी खूब सूरत है तो मैं खुद को जानने का मौका मिलेगा कि खुद को ढूंड पाओगे तो सुरी मिया इशा आजाओ ट्रेन से चलेंगे तुम जहां को होगी वहां तक जाएगे यह देखो इंडिया का मैंब है इसमें अब पर जहां उंगली रखोगी हम वहां जाएगे ठीक है ये सफर वो सबना था जो मेरे पिता ने मेरे साथ देखा था और अब जिसे मैं पुरा कर रहा था एक पिता और एक बेटा दोनों बन कर मैईशा के साथ हिंदुस्तान की कई जगों पर गया हम राजस्थान गए मैं राजस्थान की कि अजग एक बेटा आए हम जग एक बेटा और एक बाता बेटान की कि अजगे बना दो एक बेटा तक बेटाए चार साल बाद हम बापस अपने घर लौटाएं ये तुम क्या करे हो? मेरे बीटी, वहीं से किटनाप हुई है, चौबीज घंटे हो गए है, फिर आउती के लिए फोन भी नहीं आया, लगता है कोई और ही मामला है, पुलिस कंप्लेट की है, वो लोग उसे खोज रहे हैं, इस बात को पूरे दो दिन हो चुके है, मुझे बहुत ढर लग रहा है, जब पता लगा कि तुम आ गए हो, तो भागा चलाया, मेरी कुछ मदद करो, प्लीज दोस्त, निलन जना ही न, उमर पंदरा साल है, एए, जेन ने स्टेशन से, कोई अमतूर जाने के लिए ट्रेन पगड़ने गए थे, वह काफी भीड थी, मैं और बीवी फोन पर थे, मेरी चोटी बेटी एंदिली आगे-आगे थी, फूटी किसमत, मैं फाल्तु में अपने बॉस के साथ फोन पर जगड़ा कर रहा था, और बाद में देखके तो निलंजना गायम थी, बलग जबगता ही, मैंने पूलीस को बताया और खूब जगड़ा किया, पूरा स्टेशन चान मारा, उसका नाम लेकर बुलाया, और कोई फायना नहीं कोई कोशिश करो भी ना, तो जरूर मिलेगी, यह मेरा यकीन है, प्लीज दोस्त, मेरी मदद करो, निलंजना को वापस ले आओ, पापा, उसे ढूंड कर वापस गर ले आओ, पुलिस के जस नौकरी को मैंने चार साल पहले इशा की सलामती के लिए छोड़ दिया था, उसे मैं नए सिरे से शुड़ू करने जा रहा था, अपनी बेटी के लिए मैंने पुलिस के जूते उतारे थे, और उस दिन अपने दोस्त की बेटी के लिए मैंने वो जूते फिर से पहन लिये, और जुर्म को खत्म करने के लिए वापस आ गया, सलाम साब, मुझे एक लड़की चाहिए, क्या साब, जब आप पुलिस में दे तब कितनी लड़कियों का उफ़र दिया था, तो नहीं लिए आपने, अप दोस्त की बेटी है, बताएए न साब, चन्नी रेलवे स्टेशन से उसे किटनाप किया गया था, उस इलाके में कौन है, जो यह दंदा करता है, अली है, कौन अली, या अली मदद अली, यह उसका तक्या कलाम है, यह वही हो सकता है, एक लड़की को खुजने के लिए इमानदार पुलिस वाले को यह पता होता है, कि किसका दर्वाजा खट-खटा है, यह अली मदद अली, लेकिन क्यों, कहा है वो, मैं नहीं जानती, मझे उससे मिलना है, वो इस लड़की को ढूण रहा है, यह सच में मुझसे मिलना चाहता है, वो लड़की किसको बेचता है, कालिया स्वामी, स्वामी, जल्दी आ और लड़की को लेके जा, कल लहीं, अभी वो जो पीछे लाज टेबल पर है, ब्लू जीन्स, भगवे कलब की शर्ट में, गले में लाल धागा पेना है, वो भी अली के साथ काम करता है, वो अपने फोन पर किसी को कुछ दिखा रहा था, मैंने देखने की कोशिश की, उस पर एक फोटो थी, लेकिन धुनली थी, क्यो क्यों बादा है, तुम पोल खोल दोगे, आज कल ऐसे गुंड़े नहीं होते हैं, नमक और मिर्ची इदर मौजूद है, अभी एक्शन में उसका तड़का मारेगा, पहुँद है, तुम पी बड़े अची बात में दिखिले हो, तुम गारू की दुगान पटना पहली बात किसी को जूस मिदे देखा है, शकल से तुनी लगता कि तुम घरीव हो, लेकिन उससे क्या फर्फ़बदता है, अठे बटा, कहां चले? मैं बात कि युम तुम आरीव हो, एजरीव्ले से आयनि तुम पाईए लूसे लूसे में लवने थो भोले हो तुम है, अजरीव्ले से लुम अजरीव से से उतासा है, बात कि अासा है, और अ fibre तंव काया creativity थीन दुम में आबगाफे थाह ब़ऻया बात कि अगे पाは्यां कि पर रिचर्ड में अली की बताई हुई कार के पीछे हूँ और मेरे पास अली का फोन है जिस पर कार वाले का नंबर है तुम भी पता करो वो कार कहां पर होगी अली के फोन से उसे कॉल करता हूँ अली के फोन करने से माना किया था ना रुखो रुखो पूलीश चेकिग हे जाने दो सर बच्ची बीमार है अच्छा इतने रात को कहां से आठे हो रुखो का है कि अन्दन वन से जल्दी में हो सर और रहते कहां हो बस यह ए पर पास में आ-स वी रोड पर बड़े मौके पर कौन लगा रुको रुको सर एक वाइट बीमड़्यू एक सिक्स इधर से गई है हाँ सर अभी आभी इसी तरफ गई हूँ थैंक यू बड़े रुको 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 रुकाPE रिचर्ड, अब अपनी टीम को 117 राधा कृष्णा रोड पर भेजो, अगर कुछ चेंज होआ तो कॉल करूँगा ओके सत्या अचानक मुझे वहाँ विक्टर दिखाई दिया, कुछ अजीब लगा, इस केस को मैं जतना सोच रहा था, वो उससे ज्यादा खतरनाथ था यहां से सीने जाओ क्या दिया स्टो बेंजोडाइजपीन, मैंने बहुत छोटा सा डोस दिया है ठीक है, एक और दे दो, और इससे आदे गंटेकली सोने दो ठीक है इंट्रावीनस से दवाई दो, और हां, आर्टरेट चेक करते रहना दोक्टर ने का आए, इससे थोड़ी बेर और सोने तो अगर वो नहीं आई तो, अमेरिका से आना है, अगर आ गई तो उसको भी उठा लेंगे क्या विक्टर उस लड़की को दुबाई में किड़नाप नहीं कर सकता, यही हमारी लिए भी ठीक रहेगा सर की दुबाई में बहुत जान पहचान है, बुर्खा पहन कर उस लड़की को वहां से निकाल लेंगे अगर वो नहीं आया, तो आपनी खोल देंगे इसको यह लड़की हमें नहीं चाहिए, इसे तुम ही रखो और इसके साथ तुमें जो करना है करो मेरे एसाब से यह करेक्ट मैच नहीं है अरे यार, यह लड़की मिल गई है, और करेक्ट मैच भी है अब तू सिखाएगा ड़क्टरों को आने दो, पूच लेंगे अलो चल रहे है, तयार हो जा एक देल पार्सल करने का है यह साय तयार ही हो चुकी है उसके बाद, मैं अपने पुराने स्टाइल में आ गया कौन है तुम? डॉक्टर क्या? डॉक्टर सत्या विःटर जानता है आईडी? आईडी य.... घर पर भूलाए हो विःटर ने भूलाया मुझे, सच में आच साजण डॉक्टर हुं... यही का पता दिया था और कहा था कि पेशन तीयार है विक्टर को फोन करके पूछ लो पर पता नहीं क्यों उसने फोन नहीं किया एक काम करो सीधे जाकर उपर जाओ पर नहीं पुलीस है वो पुलीस है वो पता नहीं अच्छ पुलीस आए है मैं तेख़्ूंग एश्थे वेक्टरो पुलिस बाला है मैं तेक्रूंग वेसे ही कि आप्राइशन मुड्या है और यू नहीं है कि अपनी जगह से ही लामध इसलिए डॉक्टर बने थे दू क्लूब्स निकालो इसे मैं लेकर चाओंगा चल्दी निलंजना को डूने में छे दिन लग गए पूरे छे दिन पर शुक्र है वो मिल गई गुड रिस्पॉन्स ऑफिसर्स थैंक यू फर कमिंग सत्या बलकि ओगन्स को पाने के लिए शिकार को किड्नाप किया जाता है और मार दिया जाता है यह यूमन ओगन्स का रैकेट चलाने वाली बहुत बड़ी गैंग है और उनका लीडर है विक्टर मनोहर आपने तो शायद उसका नाम भी नहीं सुना होगा पर मैं उससे पर्सनली जानता हूँ SCRB में उसके रिकॉर्ड्स मौझूद हैं वैलूर जियल में मैथ्यू आपरेशन के दौरान मैं उससे मिला था उसके बाद मैंने कुछ दिन पहले उससे देखा उससे देखकर ताज्यूब हुआ विक्टर के सारे रिकॉर्ड्स चेक करो और उसे अरेस्ट करो सत्या, सूपब, कमाल कर दिया, तुम यहां कर बैठो न विक्टर के लिए बारन जारी करो, लेट्स केट अब विक्टर की शिकारी निजार एक जवान लड़की पर है नाम सुहासनी है, वो चन्नाई की रहने वाली है फिलहाल वो यूएस में है पर चार दिन बार लोटने वाली है जैसे ही वो एएपोट पर उतरेगी, वो लोग उसे खिडनाप कर लेंगे क्यों भी कहीं पर कोई मरीज एक दिल के इंतजार में है अब हमारे पास उस मरीज को ढूनने के दो तरीके है निलंजना और सुहसनी का ब्लड ग्रूप उससे मैच करता है और दूसरा उसका एक दलाल है जिसका नाम अबुल है उसकी कार का नंबर मुझे मालूम है और जिने की इच्छा है या उपर जाना चाहते हो अभी तो मैं और बहुत साल जीना चाहता हूं मैं एक नंबर देता हूं जो हमारे बहुत काम आ सकता है नाम है विक्टर वो जिस धंदे की दलाली करता है वो है यूमन ओगन ट्रांस्प्लांटेशन हेलो सल मुझे बताया गया कि तुम मेरा काम कर सकते हो तो हम बात कर ले पैसों की जरा भी फिक्र मत करना अगर तुम ये काम कर पाए तो मैं जिन्दा रहूंगा पर अगर नहीं कर पाए तो खेल खतम वो एक लड़की है आज वो शेहर में नहीं है अमेरिका गई होगी आने में कुछ दस एक दिन लगेंगे उसके आते हैं उठा लेंगे उसको उसके बाद दो दिन में उपरेशन हो जाएगा जहां इतने पैसों का लेन दिन हो वहाँ बैक अप प्लान तो रखना ही पड़ता है एक दरवाजे के साथ एक खिड़की भी खुली रखनी पड़ती है उन्होंने सोहासनी के एवज में निलंजना को किड़ना करके रख लिया था अब तो निलंजना भी उनके हाथ से निकल गई है यह प्लाट मैं पासपोर्ट मैं कमोन किट नी आउट अव या क्विकली ना क्विकली जब अली जैसे लोगों का हम जैसों से पाला पड़ता है तो हमें देखते ही उस तरह के लोगों की पैंट गिली हो जाती है पर मैंने वो जगह बचा कर थोड़ा हट कर गोली मारी तोटल छे राउंड फायर किये हैं मैंने यह मेरी गन है मैं सरिंडर करता हूँ पलिस फॉर्स को तुम्हारी जरूरत है सत्या अब उस गैंग को खत्म करो आफिसर्स आज की मीटेंग खत्म हो लिए थांक यू वेल मचे लिए कल सुगे नौ बजे मिलते हैं अब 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 आपको यहां अधा गंटा पहले आना चाहिए था अब अब आपको यहां आधा गंटा पहले आना चाहिए था लेकिन मेरे जाना जरूरी है यहां वाट्साव्प्राब्लम माला मैंने रास्ते में फोन किया था और किसी ने इट्सोखे लएक में सी वाटना आएडो खुबसूरत लट्टी थेखी ने की शुरू खुबसूरत ने के फादेगा जरूर है वैसे एक सीट है आपके लिए एकोनोमी में ने ही पर बिजनस क्लास में ये हुई ना पार कर दो कि का लुज या लुख तार्टी यह ते स्ट धिए, यह ते रादे से आपके लिए या इस रादेनल इस आपके लिए यह ते सेड़ तार्यन अवर्ण प्लेट झाल झाल Sabu Shados Is everything alright? I had actually ordered some Indian food Say you don't want this? no no, I want this But can I have that also please Sure If only one is made an upgrade, so it should be pizza to buy a yah? Cheers यह प्रेंग प्रेंग में था ज रूखे ने अगला फो सब्सक्राइब और रोखे गॉर्ट कशने हैं विर्णा करें विर्णा रोखें इस कमभखत वुटी को भी तब ही आना थे जब इतना हैंसम आदमी मेरे बगल में बैठा हुआ है प्लीज यह मेरी तरफ ना देखें आई ओके मैं कुछ यहां एक प्रशर पॉइंट है इसे दबाने से यू फिल बेटा हाई क्या अंदाज है और थोड़ा दर्द होगा शकल से तो अंग्रेश है लेकिन बोलता हिंदी है अच्छा लगेगा ट्रस्ट में अब जितना भी दर्द हो हाथ मत छोड़ना बस कुछ सेकेंद्स और बेटर गड़्ड अब आराम करो लेकिन यह है कौन आयो डॉक्टर कौन मैं कोई चांस ही नहीं नो इसको पटाना पड़ेगा क्या जोड़ी लगेगी हमारी इसक्यूस में भी बोलता है तो जान निकल जाती है काश में उसका आइपैड होती खाम से खाम वह मुझे चूता तो उसकी एक कातल स्माइल वो बगर में बैठावा था यही सोचकर मैं उसकी दीवानी होती जा रही थी और सोच रही थी कि यह कितना हैंसम है हमारा प्रीम कुछ टेक लिए दुबाई एइपोर्ट पे रुका और मैंने भी ठान लिया था कि मैं उसे एक पल के लिए अपनी आखों से उचल ना होने दूगी पता नहीं यह मुझे दुबारा मिले या ना मिले कई बार लगा कि वो मुझसे बात करेगा पर ऐसा हुआ नहीं फिर भी मैंने हिम्मत नहीं हारी हाई बेबी येस स्वीठार्ट मैं जानता हूँ बारा मिस्ट कॉल्स मैं अकर बात कर सता तो क्यों नहीं करता है स्वीठार जल्दी मिलता हूँ ओके लव यू बाई एकॉनमी से बिजनस क्लास में मुझे इस ले जगे मिली थी किस हैंसम के लव कॉन्वसेशन सुनने पड़े यह मेरे लाइट नहीं कि दुखल शाम शार बजे कहा में लेंगे सर काफी शॉप सुहासने तेरी दाल यानि गलेगी रिचर्ड की टीम कहा है रिचर्ड वह रहे है है सत्य है फ्लाइट के सफर कैसा रहा हुँ हिलता डूलता है आजकल फ्लाइट में उतना रिस्क नहीं है जितना की रोड पर चलने से उपर आपको कोई गाड़ी आकर टककर नहीं मारती। जबकि हमें जमीन पर हेलमेट मेन कर घूमना पुड़ता है। क्योंकि उपर रोड तो होता नहीं है शट आप ए लड़की को एरपोर्ट से क्यों ने उठा लिया नहीं विक्टर जिस आदवी ने हम पर हॉस्पिटल में हमला किया था वो लड़की उसके साथ थी कि लड़ कि भीजिन प्रिणनक भीज भीज णान एक भीज वे धर होग लिए सद्या झादी लिए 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 रुष्प्रेक्ट पुष्टेश्ट रुष्टेश्ट रुष्ट किए अपला कर दोब क्यों पूला क्योंड़। प्रॉष्ट प्रॉफ्ट प्रॉष्ट डर्फट सब्सक्राइब ठीक से पैचान किये ना इसी भी समय कुछ भी हो सकता है वी केफुल और वॉच्छ लाइका कॉक सर कॉक नहीं होता है कॉक क्या होक मैं जो कहूं मेरी मर्जी में तेरा बॉस हूं याद रखना बॉइस मेरी बात समझ रहे हो ना अपने पीछे की आखे भी खुली रखना तो प फोन को साइलेंट पर रखना बोलो डियर डिनर के लिए लेट हो जाए फोन किसका है कैटरीना कपूर मुंबाई से दोस्त है मेरी देखना कई है भागना जाए है कि सत्यान लोगों ने चेक कर लिया है सुआसनी यहीं रहती है यह लोग सम्हाल लेंगे ठीक है अच्छी तर लोग Emirates कर दोच्षा गर्यून कर दो खूर्टा सा-च्छी को लेण 2 क का ख्यों हैो सम्हाल एऑग कर दिसंदा कर दो कि man आए को intricacy त제를 होना है सम्हाल एफाल पर ड्सक्सटर को यहले सम्हाँ कर एफ खूल्सर सींद्दीन ही खाला है सम्हाल कि सम्हाल एफ। एकि तक्या क्या मैं यहां बैठ सकती हूं या आप किसी का इंतिजार कर रहे हैं थैंक यू थैंक यू यह कोईंसिदेंस नहीं है आप फोन पर मीटिंग पिक्स कर रहे थे मैंने वह सुना था फ्लाइट में मेरा मन नी माना और आपकी मीटिंग हो गी न हो गई गूगल मैंने आपके बारे में गूगल किया था कुछ पता चला उसके बाद मुझे और जानने की इच्छा हुई क्योंकि पता था आप यहां होंगे तो मैं चली आई फ्लाइट में तुमने ऐसा क्या देखा जो मुझे ढूनते हुए यहां तक पहुंच गई आप में एक जादू है मैं आपनी जिन्दगी में कई लोगों से मिली हूँ और आप यहसा कोई नहीं मिला और अब मैं आपको चाहने लगी हूँ सबसे पहले आपके बारे में और जानना चाहती हूँ कि गोगल ने जो कहा है सिर्फ उतना ही है यह उसके अलावा भी कुछ और है जिससे पता चले कि आपकी शक्सियत क्या है और यह सब जानने से पहले हम कॉफी पीएंगे लेकिन व कोड़ा सोट सब दोरों कॉफी पर मिल ला सकते हैं तक रसाइट करेंगी कि हम दोस्त हो सकते हैं या यादी और अगर दोस्त हो गये और दिनर पर सबाफियों और भूमेंगे फिरिंगे और तब फिर सोचाय। क्या कि हम हम सफर बन पाएंगी या नहीं अभी तो तुम कॉफी पियो बागी बातें बाद में करेंगे हो सकता है सच्चाई जानकर तुम्हें निराशा हो सिर्प निराशा होगी न मैं संभालोंगी अगर कोल्ड कॉफी लंबे ग्लास में मिली तो और वक मिलेगा यहाँ पर एक मर्डर होने वाला है देखना है तो देखो आखें बंद करनी है तो मर्जी तुम्हारी है फोन पर रिकॉड करना चाहते है तो कर लो परमिशन मैं देता हूँ विक्तार हुआ खीजन मैं तुम्हारी है तो आहायारी है, थो आहायारी है, प्रेखो कर देखा तिजल्द法 कॉड के ले खाहत प्रेखर हुआ भुछ, अना! अज़ अज़ चल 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 और जानन चाट इंवे बारे में मेने साथ रहे ना यह है कौन जो अपने प्लान की वाट लगा रहा है वो एक अमानदार और जहाबास पुलीस अफसर है नाम क्या उसका है नाम सुनेगा तो पैंट में सूसू कर देगा कि सत्य देड अब तब्यत कैसी है ठीक है कम्प्लीटली नोन बरी और तुम आयो कि कॉफी लंच डिनर सारे प्लान फेल हो गए तुमने मेरे बारे में ऐसा तो नहीं सोचा होगा न अगर मैं नहीं आती तो आप चले गए होते इस सब जगड़े की वज़े कहीं मैं तो नहीं बिलकुल तुम ही हो वो तुमारे लिए आये थे उन्हें तुमारी तलाश थी उनमें से एक मुझ से मिले आया था बागी तुमारे लिए आये थे एक तीर से दो शिकार टाइप्स यह आप सकता है उन्हें मेरी तलाश क्यों है अब यह सब अध सोचो इस वह प्रोटेक्ट करूगा और तुम्हें वहां रहना होगा जहां मैं कहूँगा कि यह कुछ ज्यादा नहीं तुम उन्हें बिलकुल नहीं जानती पर जहां तक मैं उन्हें मैं जानता हूं वो बहुत ख़तरनाग लोग है हमारी फ्लाइट की मीटिंग पहले से तैथी क्या लेकिन आपने ये कैसे तीन फोन कॉल्स और तुम मेरी बगल के सीप में थी सिंपल बेबी डालिंग स्वीठाट पोन पर कैसे कह रहे थे फ्लाइट में कौन थी वो स्पेशल लड़की अगर आप शादी शुदा है ये कोई और लड़की है तो मैं आपके बीच में नहीं आऊँगी क्योंकि वो ठीक नहीं होगा और वैसे भी आपके और मेरे बीच मुझे कि आप दुनों अलग हो गए आपको कोई बच्चा है क्या तब ही बेबी डालिंग स्वीठाट उसी को क्या रहे थे आपकी बीटी है आप समझी आप एक बीटी की पिता है राइट रॉंग आगे देखो सिग्नल मैं कोशिश करता रहा कि वो मेरी पिछली जिन्दगी के बा लिस कन अगर मैं आपके साथ रही तो आपको प्रॉब्लम होगी इससे तो अच्छा कोई और चारा नहीं है तुम काम पर भी नहीं जा पाओगी घर चलो यह सब कब तक चलेगा जब तक तुम मेरे साथ रहोगी वो तुमें छूब भी नहीं पाएंगे सत्या उस लड़की को जानता है क्या वैसे तो वो सब लड़कियों को जानता है जिनको हम टार्किट करते हैं समझ में नहीं आता अभे मुझे जानता है वो इसलिए वाँ बैठा था उस दिन उसने मुझे देख लिया है नर्सिंग हम आया था उसी दिन इसलिए यह सब हो रहा सब ठीक है ना सत्या थोड़ा दर्द है और ठीक हुटाएगा और कुछ नहीं है हमारे आद्मियों को उसे पकड़ लेना चाहिए था वो चुक गए उन्होंने कोशिश की थी ऐसे भीड से भरी कॉफी शॉप में किसी केमत कैसे हो सकती है कि वो खुले हम तुम पर हमला करे उस सुहासनी तो यह है सुहासनी है यह है यह है रिवॉल्वर रिचर्ड डीसी पी वोकिंविट सत्या नाइस मीटिंग आप अमिता बच्चन की रिलेटिव है नहीं तो आप अभिशेक बच्चन की दूर की बहन तो नहीं नहीं है हाइट डेकर साल लागा है 510 510 माइगाड ज कुछ ओफिसर्स को यहां छोड़ दो राइट बाकियों को भेज दो बाई यहीं हो मिलते हैं है हाई स्वीथार्ट क्या हुआ था कुछ भी तो नहीं प्रामिस प्रामिस डालिंग यह मेरी बेबी डालिंग स्वीथार्ट सब कुछ इशा इशा इनका नाम सुहासनी है हाई हाई इशा सुन सुहासनी कुछ दिन हमारे साथ रहेंगी इने चोटी सी प्रॉब्लम है हमें इनकी केर करनी है इसी टोकी अपकोस पापा प्लीज कम प्लीज कम तुमारा कमरा उस तरफ है यह किसकी तस्वीर है यह तस्वीर मेरे दादाजी की है आए ना मैं अपना कमरा दिखाते हूँ आए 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 ना बहुत प्यारा कमरा है यह किसकी तस्वीर है यह मेरे ममा की तस्वीर है पापा कहते है मम्मा तारा बन गई है I'm sorry, पिटी It's okay Isha, खाना कहाँ, बेटा पुछ पचलेगा Please feel comfortable, तुम जब पच्छाओ यहार है संतियो की बेटी बहुत प्यारी है एसा क्या हुआ है वो लोग मेरे पीछे क्यों पड़े हुए है अच तो बताईए जानना चाहती हो क्या हुआ विक्टर असल में हर जेगे पुलिस है यहां मेरी जान हलक मेट की है और तुम वहां अपनी बीवी के साथ पीछाओस में कुल छर्र उडाने में लगे हो सीधे सीधे बताओ ये काम हो पाएगा या नहीं पहले मैं लड़कियों के लिए पैसे देता था और इस बार एक लड़की के दिल के लिए पैसे दिये है बताओ मुझे कब मिलेगा वो दिल सुहासिनी नाम की माला जब रहा हूँ मैं यहां पर डॉक्टर्स कहते हैं मेरे पास सिर्फ एक दिन बचा है कुछ करो विंटर जाये तो और पैसे लेलो जहां कहोगे वीलचेयर में बैटकर आऊँगा तुमसे मिलने बोलो कहां आओ 23 1st C Cross Road वो लड़की इस वक्त इस पते पर है और वो जिसका घर है वो है सत्यदेव IPS हाँ सर बिलकुल सहीगा एम जी रोड के कॉफी शॉप में वो उससे मिली थी तो क्या उन दोनों का चक्कर चल रहा है नहीं ऐसे कुछ नहीं है अगर जरूरत पड़े तो मुझे बताओ मैं और आग्मी भेज दूँगा कैसे भी उससे वहां से निकालो थोड़ा टाइम तो दीजिए सर तुम जो माग रहे हो वही तो नहीं है मेरे पास अगर मैं इस दुनिया से गया तो तुम्हें भी साथ ले जाओंगा कहे जलों मैंने बाकी पुलिस वालों को वापस भीज दिया और उन्हें अगली सुबह आने के लिए कह दिया सब ठीक है ना हाँ सर बताई अब क्या करना है अपनी अपनी जगह पहुंचो दवाल एक के पीशे तुम और दूसरे के पीशे तुम एक गली में दूसरी गली में कोई भी आता दिखे मुझे खबर करो मुझा एक गली का कुट्ता ही क्यों नहों इस वाइरलेस से सिग्नल करो यह सर और हर आदे घंटे में बात करो मैं आपको गुड मॉर्णिंग बोलता रहूंगा सर गुड़ झाल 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 जी हमें उसे लेने आएगा और वो जब भी आएगा मैं रेडी रहूंगा हमारे आदमी उसके घर के सामने तैयार बैठे हैं बताओ क्या करना है सत्य मुझे अच्छे से जानता है वो जानता है मैं आओंगा चलते हैं मैं बताता हूँ सर अलर्ट को घर की तरफ आ रही है तुम लोग क्यों आयो विक्तर के कुटों वो अपनिंग सही नहीं है कुछ ठीक नहीं लग रहा कहीं कुछ लफडा ना हो जाए सर बावराओ आप ते यही रहते हैं यहां इस नाम का कोई भी नहीं है चलो आप निकलो यहां से सुआमी को क्या बताएंगे सर उसने तो यही पता दिया था गलत पता बताया होगा सर आपका नाम लिखा है पढ़ नहीं सकते इस से बात करना फालत हुए चलो ए रुख जामद ए जो लड़की तेरे घर में है उसे बार भेज नहीं तो कांट धाने के तुम्हारे घर में लड़की नहीं है जो यहां खोजने आये हो मेरे अलावा यहां और कोई नहीं है अगर होता तो भी उसे बेजता नहीं घर में जाकर चक कर लो मिल जाये तो ले आओ पर याद रखो मैं रास्ते में खड़ां और अगर तेरे हिसाब से किसी को मरना है तो हो दो है वरी तैयारी में लगता है अगर में और लोग भी होगे यहां रोकना ठीक नहीं है मुझे डर लग रहा है यहां तो जाुदू चलो दो अरे तो मैं रोकना तुमरे इसे मुदоде चलते हैं यह तो विक्टर, आगे क्या सोचा है? पर क्यों? मुझे तो आज स्कूल जाना ही पड़ेगा। आज मेरा पोईटरी रसाइटल है, टीचर ने कहा है मुझे आना ही होगा। प्लीज पापा बोलो विक्टर, कब आ रहे हो? बताता हूँ, क्या बाल बाल सफेद होगा? बुड़ा हो गया सकते हैं? बाल की सफेदी तो कल तुमने काफी शॉप पर देखी लियोगे विक्टर। कुछ और देखना चाहते हो, तो सामने आ जाओ। चलो मान लिया, बड़ी जान बाकी तुम है, मगर एक मिनट और रुकते न, तो खेल खत्म था। बिल्कुल, तुम्हारा खेल। भटी तुम्हारी कमीश थी सत्या। एक बार फिर सामने आओ, तुम्हारा भी कुछ नो कुछ भटेगा। अच्छा खासा पुलिस की नौकरी छोड़कर कहीं चले गए थे। फिर अचानक क्यों प्रकाट हो गए, वो भी इतने साल बात, वैसे अची बात है, मुझे तो बहुत खुशी है, वैसे एक बात पूछनी थी, वो तुझे चाहिए क्या, नहीं न, तो फिर क्यों सत्या। खुशली है, वैसी नहीं जैसी तुम सोचते हो, वर्दी की खुशली, कच समझे? सामज गया, मैं भी तेरे जैसे ही हूँ सत्या, मुझे भी खुशली है, बहुत साल पहले तुने समझाया था, मगर मैं तेरी बात समझना चाहता नहीं था, क्या है न, लाइफ में आगे बढ़ जाओ फिर उसके बाद वापस आया नहीं जाता, मुम्किन ही नहीं, होई नही समझा सत्या, बहुत अच्छी तरह, सही कहा, तो आप क्या सत्या, क्या एराद है, मिलते हैं, आज़ाओ, परानी दोस्ती के लिए, तुझसे क्यों मिलू मैं, तु कोई बहुत बड़ा डॉन है, बड़ा आदमी है, नहीं न, मुझे तुझ पर भरोसा था सत्या, पर तेरी सरकत ने मेरा दिल तोड़ दिया, तुझे लेकर मैंने कितने बड़े-बड़े प्लान्स बनाये थे, मगर तुने मेरे गैंग में घुसकर मेरी ही मट्टी पलीद कर दी, मुझे वो धोका याद है, सत्या, याद है मुझे, मैं अपना फर्ज निभा रहा था, विक्टर, और तुम तो ऐसे कह रहे हो, जैसे तुम और तुम्हारे आदमी कोई सच्चाई खिटे के तार और दूद के दोले हैं, तुम्हारे क्रूप का हर आदमी, और तुम भी एक नमबर, चलो मान लिया, इसलिए मैं थोड़ी देर तुम्हें फोन करके यही बात तुमसे कहूंगा, कि मैं भी अपना फर्ज निभा रहा था, आगे बोलो, मैंने उसे उठा लिया सत्या, समझा नहीं, मैंने उस लड़की को उठा लिया है सत्या, अब समझ में आई, सुहसनी, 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 तुम ठीक हो, हाँ, सत्या, सब ठीक तो है न, सब ठीक है, सॉरी, बता तुने कैसे उठाया है, विक्टर, डरा ये नहीं, जाके चेकिया ये नहीं, मतलब वो घर में ही है ना? बोल विक्टर. ए, मैं ही तो बोल रहा हूँ कब से? तु बोल विक्टर, बोल विक्टर बोलता रहेगा तो? मैं क्या सारा दिन बोलता रहूँ? कुछ तो गड़बर है सत्या. यार तुझ में वो पहले वाली जो बात थी ना, वो नहीं रही, बुड़ा हो गया है, आवाज का दम चला गया है, क्या हो गया सत्या? यही तो मैं भी सोच रहा था. वो क्या है ना, मैं बताता हूँ. असल में यह फोन कॉल वेगारा, यह तो पुलिस ट्रेस कर लेती है, है के नहीं? अब हम इतनी देर से बात भी कर रहे हैं, क्या हो एट्रेस नहीं किया? नहीं, वो अगर किया होता, तो तुम्हें पता लग चुगा होता कि मैं कहां पर हूँ. तज सेकेंड में यह फोन बंद हो जाएगा. थुड़ी देर पहले मैंने एक बात कहीं थी, याद है सत्या, कि मैंने उसे उठा लिया है, वो बात आप कहनी चाहिए थी तब बंद आ था. तेरी बेटी के स्कूल से बात कर रहा हूँ. मैं दुबारा फॉर करूँगा सत्या. उस तरह भूलो, मेंन रोड की और जाने वाले सारे रास्तों को ठीक से चेक करो. इस बुक में सारी गाडियों के नंबर लिखो. चला. फिलेट, मेरी लास्ट कॉल का लोकेशन बताओ. वाकिंग ओनेट, सार. तीस सेकेंड में बताता हूँ. स्कूल पहुचें, जस्ट अराइब. इशा ठीक है ना? क्या होँ, सर? इस एवरिटिंग ओके? सब कुछ ठीक है वहाँ. अल्ट की है, सर? साफधान रहना. ये सर, 100%. ओके. मैं इविजेटली अपनी एक टीम को स्कूल भेज़ देता हूँ. बच सत्या, कहीं ये कोई ट्रैप ना हूँ. इसलिए तुम ज़रा घर में ही रहना, ठीक है? अब भी किसी का फोन आ रहा है, मैं तुम्हें कॉल बेक करता हूँ. ओके. आप बोलो, फिलिप. सार, रेस रूटेट टु फाउंटन हेट स्कूल, सार. थैंक यू, फिलिप. बेसी की टीम के पांच आदमियों से काओ, कि वो फाउंटन हेट स्कूल जाए. अब हमें निकलना है, जरा जल्दी. बाङू! जरो को यहांसी? और चलो! जरो! फॉर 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 पॉर पॉर पॉर! अब मूद रो! तुमारा नाम किया है? कर दो जल्दी करो जल्दी एंबुलें साथ इंग वाश्पेटर ले जाओ जल्दी से सर मैं यकीन के साथ तो नहीं कह सकता पर विक्टर के आद्मियों ने ही इन पर हमला किया होगा सर अमने हर जगा नाकाबंदी करवा दी लेकि जाओ जाओ ठीक से बताओ क्या हुआ था सर घामता पास्टों आय थे और उनोंने पहले सर इंको इन के अवर हमला किया सो उनमें से एक मेन आपनी था और वो बच्ची को ठाकर सर उस तरफ लेके गए और उस तरफ लेके गए और उन्सी काप थो स्कूल पहुंच किया क्या है विक्टार देख तुझे एक घंटे का वक्त देता हूँ तेरे साथ बैठे ने वो खुबसूरत वाली है पहले उसे मेरी बताई जगे पर ले जाकर छोड़ दे उसके बाद मेरी बताई दूसरी जगे पर आ जाना और अपनी छोटी वाली को ल इसमें मेरी बच्ची को मत खसेट इलाई तेरी मेरी है तेरे मुझसे दो ही शब निकलने चाहिए कहां आओ उसके अलावत तेरे मुझसे और कुछ नहीं निकलना चाहिए इस नमबर पर एक मिस कॉल देना अच्छा और फिर कभी आराम से बैठ कर बात करेंगे तो मैं तुझे बताऊंगा कि हेमानिका ने बरने से दस सेकिंड पहले क्या कहा था ठीक है ना सत्या अब तक मैं जोट के साहरे जी रहा था कि हेमानिका को गोल्डन राज ने मेरी इमानदारी की वज़ा से मारा है जबकि वो मेरी आपसी दुश्मनी की शिकार हो गई ये बोज मेरे लिए बहुत भारी था मुझे माफ कर दुविश्या विक्तर इश्या ओमाइगाड उसने आपको जहां भी बुलाया वहां पहुंचते ही मुझे जाने दीजेगा मैंने जाती कि मेरी वज़े से इश्या मुसीबत पर जाए प्लीज प्लीज सुहासिनी ये जरूरी नहीं है और उनके लाट्टॉं इश्या बेबी कहा हो तुम प्लीज बेबी अगर एक बार और आवाज निकाली नहीं तो मार तूंगी तुझे सच जीपियस ट्रैकर इश्या के स्कूल बैग में नहीं उसकी घाड़ी में है थैंक गॉड क्या बात है सर इश्या इस समय यहां है लगता है रास्ते में लोगने इश्या की गाड़ी बदल दी है इस एरिया में या अनंदा से चार नाका जाता है टीम को बोलो कही भी सफेद एंडेवर को पाक देखे तो उसे चेक करें और इश्या की पोजिशन बताते सब्सक्राइब की तरफ चलिए प्रिचर गाड़ी एपोर्ट की तरफ जा रही है ओके ड़ल कॉल यह अच्छा है तो उसके लिए इतना घूम के क्यों जा रहा है यह LIC की बिल्डिंग करें शिफ्क हो गई है हो गई है तो बताओ मुझे तो किसी ने नहीं बताया अगर LIC बिल्डिंग जाना था तो पहले ही राइट लेना चाहिए ता यह कम से कम अब राइट लेना चाहिए तुने लेफ्ट यू ले लिया सकतिया तु जा से मर्जिया लेकिन तरे पास पॉना खंटा है और मेरी गाड़ी वो आइन ब्रिज है ना आँ नेपर ब्रिज वहाँ पर खड़ी होई मिलेगी उसमे सुहासिनी को बिठाना तुम्हारी ड्यूटी है और अगर वो नहीं चड़ी यह हमारी गाड़ी का तुम्हारे आदमियों ने पीछा का वर्प्ना सब्सक्राओक और रहाँ प्रार्ड ड्यूशा ब्र हृप कर दो चाहते हां तुम्हारी खोफ्ड़ी का दो यह हम्हारा करतक, प्कलो झाली थाफुम्हार का धश्य॥म्हारी Rend mejorarे क्वांश यह को ग्यावार है और देले Memberτανक! यह कहां था है बहार निखारो इसे एफ दिन तरी तुभाई की थी याद है न तुही विक्टा को फोन कर रहा है न फोन का है मिरे पास फोन नहीं है सर पॉन निखाल निखाल थोड़ी मार पिट करनी परती है स्वरी बाट दस किसका फोन है जल्दी बता विक्टर महा क्या चल रहा है वे तुने फोन क्यों नहीं किया उसने गाड़ी घुमा दिये मैं पीछा कर रहा हूं बहुत ट्राफिक है अभी का है वो उसने गार्डन से टरन लिया है शायद सलाम चौक से नंदन वन पहुच जाएंगे उसके बाद माउंट रोड है मेरे ख्याल से एल आइसी से होते हुए नेप्यर प्रेज जाएंगे अगर वो प्लान बदलता है तो मैं सबर कर दूंगा ठीक है अच्छा ऐसा है चीक है मैं बताता हूं हो श्यायर रहना है अब ही काहा है जस्ट बिफोर टी एएपोर्ट सर नीजार तु कहां पर है एपोर्ट रोड इते खूब ट्राफिक है आधा गंटा तो लगे गा ही तान था बबबास कर रहा है मैंने उसे नेपियर प्रेज के बारे मैं बताया है नहीं था कहता है मैं सत्या की गाड़ी के प वो यही से गोजरना चाहिए था पर अब तक आया है नहीं और मुझ से कह रहा है सलाम शॉक पहुंच गया है कुस तो कड़बड हो रही है ली सार अब ये लूग चल पड़े है सर वो हॉंडा शोरूम की तरफ मुड़े हैं वाह से कोई सब्से हो रूगे रूगे इधर नहीं होना शोरूम के लिए यूटाल ले लिजिए सर ओके सब्सें हाँ है यही पर आया है सर चेक करते रहो शॉर सर ट्रैकर यही रुका है दज पिनिट से गाड़ी की कोई मुवम अशुट से लिए ना विक्टर ने तरी वाच भेजाये और साथ मैं कहा है तेरा टाइम ठीक नहीं चल रहा है बच्ची का है, मेरी बेटी का है, एंकट किसी से फाल तो भंकस नहीं करता, समझा ना, बाकी मुझे और कुछ नहीं पता, बोलो, Victor, कौन है वाँ पर, सत्यदेव, और 10-12 पुलिस वाले भी आई, और कान था, कान था नहीं दिख रहा है, लड़की है कि लड़की, वो तो जीबे वैठी है, फोन दे उसे, फोन दे उसे, फोन दे उसे, सर, सर, विक्टर, रिस्क ले रहा है, सत्या, अभी तक रिस्क ल मुझे इशा को देखना है, पहले मुझे मेरी बेटी को देखने दे, उसे मेरे हवाले कर, और फिरे से ले जाए, नेगोसियेशन के लिए जगे नहीं है, तू अपनी सिचुएशन को भूल के मुझसे बात कर रहा है, तू सिर्फ वक्त पर बात कर रहा है, वो लड़की वह सुहासीनी नहीं मेली, और मेरा सिर्फ नुकसान होगा, मेरा कलाएट बर गया तो मुझे सिर्फ पैसे नहीं मिलेंगे, यह दय है या कहीं तेरे लिए ऐसा तो नहीं है, मुझे यह, ए, देरी अपनी बेटी नहीं है ना, इसस इस की मा से तेरी शादी तो हूई नहीं मेरी चुछ करना। जुपकर साले! ज़मकी तेना बंद कर आँ सामने, आजा! मैं भी पेटी के पीचे कारों की तरा चिप रहा है! आजा! सद्या! बेक्षार! है! है! जा कर रहा है बे? मैने तरे दो आद्मियों को गोलियों से भून डाला! तेरी पखवास सुनकर मुझे हेकड़ी दिखा रहे थे! समझा क्या? चला जा! सद्या! तेरी पेटी के उंग्लिया काटकर पारसल करने ही पड़ेंगी मुझे! अगले प्रीस सेकंड में तुझे फोटो बेच दाँ! फोन है न तेरे पास? वाटसाफ है न उसमे? एसना फोटो! अब में का करूँ भूल ये बात! अब खेल खात? याईसा कह रहा हूँ वैसा कर तेरी बेटी चोड़ दूगा! कां था का है? तेरे साथ है ना? उसको फोन दे! आरून! सर! कां था? ये लोग मर गये क्या? नहीं जिन्दा है, सिर्फ पेर पर लगी है ओक्या बच गये, तुमको तो लड़की लेकर निकलते हैं? आहां चल्दी हाँ! विक्टर और एक बात! हाँ बोलना! हमें जो चाहिए था, वो तो हमें मिल गया! अब इससे निपड़ लू क्या? इसका गेम बजा डालता हूँ इदरी, बस एक गोली! इसकी अवकात क्या है? पुलीस वारा तो है नहीं, ये खतन तो खेर करता हूँ! बहुत फंकस करता है ये! यत्थू! वो फूक मारेगा, मर जाएगा तू! गाड़ी में बैठ चिपचप ठीक है, इससे तो मैं बाद में देखूंगा, मेरी नाक तोड़ दी इसने, लड़की को लेके आ रहा हूँ मैं, अबे लड़की को ले और इदर आ, ये, ये, गाड़ी मेठा आ लड़की को! मैं इंतिसार करूंगी! मैं इंतिसार कि में अपलेबग है! झाल झाल अपने क्लाइंट के साइज के लिए यही बढ़िया है उस लड़की निलंजना को छूना ही नहीं चाहिए था वही गलती हो गए इसलिए सत्या इस जहमेले में है तेरी मज़े से सर, कालिंदी बस्टॉप के आगे से लेफ लेलीजीगा सर लेफ गूंते ही एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग दिखेगी यही वो जगे है कई मन्जिला है सर वो उस लड़की को वही ले गए हैं वो लोग किसी पेशन्ट के इंतजार में अपरेशन की तैयारी कर रहे हैं सर मेरे बच्चे की जिंदगी आप ही की वज़े से बच गई मैंने कभी नहीं सूचा था कि वो दस हजार उपए जो मैंने उसके बच्चे की जिंदगी बचाने के लिए दिये थे वो आज मेरी बेटी की जिन्दगी बचाने के काम आएंगे हम पहुंच गये हैं कहा ना है बताओ हाँ आजा यहां सब बिछा के रखा है सबते ही आ रहे है तुमारे अंदर आते ही लड़की को खोल देंगे ऐसे गाड़ी को रिबर्स लेके गेट के अंदर लेलो खुल बहे इस आबुलन्स तो रोपो कौन हो तुम तो तू है मेंड विलन एक पत्थर दल जिससे उधार की धड़कने चाहिए तुमार अंहीं उदार के गोड़े दूँ पुले याय पुले यादो पोले झाल nem me कुझ दो करो भी अविए नहीं आजार मैं देखलोऊ करे मिलावाद आह Brendan भी उपरोष दो थे विए प्रफ्प्रम्रेश भी बόलमत अविए अविए अन्सथिया ने ठोनी अविए उरी अजान यह लेगा अरुम हे विए किठक विस शालब करें जैंक तो खोतकी एव मेरी बैली बैली का है नो लो जो जाल्दियंदी सर, लो जाल्दियंदी तो जाल्दियो कर दो कर दो खो हुएम है, गई है Bakma ते long कि दो खिथ में ह μुटकी खुएम कि अ से हाग कर दो पिपशे सरा में प्राइब रजांग सुमौने में प्रेट्वार क्यों क्योंकिति यहां ग्णुमें क्यों तेमीं स्रेटि है कि लीशा सब गड़ बढ़ो किया सत्या पुलिस लेकर घुज गया बख्या ने दोखा दे दिया हरे देवा अब क्या होगा विक्टर लाग तो राय की बच गया मगर पता नहीं गभराना मत तुम ही रोग तू कहां ये किसी को नहीं पता नहीं मैं अके ली नहीं रहूंगी व अपिया हूँ मुझे इशा चाहे विक्टर कहा है इशा हुश्त का तुम है किвонा में वरां नहीं है कि किसी जास है हुश्त क्रपे रिखिखना कि प्लंपो किं में आ भी विक्टर किमाल टतरव से पादाखना किमाल लैभं देटर भवत्तर्था कमाल कि इश्त को पास्तर्म एवजगता इतने साल से जो भाग रहा है, उसका एक ही मतलब है, यह तेरा वक्त है, रुपना मत, रुपना मत! किरबो, किरबो, किरबो! लीशा, तेरे बुलाने पर भी मुझे नहीं आना चाहिए था, क्या करता, तू ही तो मेरी ताकत थी, रोती तू थी और सड़ता मैं था, तुझसे पागलों की तरह माहबद करता था, लीशा, यह तुम क्या कर रही हो, तुम यहां से एक कदम भी बाहर नहीं रख सकती, बच्ची को छोड़ दो, मैं तुमें छोड़ दूगा, नहीं, जितना मैं रोई होना सत्या, तू भी उतना ही रोएगा, काश तेरे लिए तुझसे दूर रह पाता, तो आज तू जिन्दा होती, मेरी गलती, ऐसी गलती जो मैं नहीं सुधार सकता, मुझे माफ कर देना लीशा, मुझे माफ कर देना, कुछ ही पुलिस वाले हैं, जो अपने काम को सनक की तरह करते, काम करते, तेरे जैसे सत्या, बाकी सब तो होक्म सुनने वाले किसी काम के नहीं है, आट दिन हो गए लिशा को मरे, नीदे हराम हो गई है आट दिन में, मेरी नहीं सत्या, तेरी, मैं कहां से कैसे आधम कूँगा उसका डर दिखता है, अपनी बेटी को एक लमह के लिए अकेला नहीं छोड़ा तुने, सुभा से लेके रात तक, रात से लेके सुभा तक, तीन दिन से उसके साथ स्कूल जा रहा है, मैंने तुझे पापस बच्चों की तरह स्कूल जाने पर मजबूर कर दिया सकते है, ओके, गुड़ नाइट, सुहासिनी, वहाँ है, गुड़ नाइट, यूस में तो सुबह होगे, निटल गर्ल, ओके, चलो मैं जल्दी आओगे, बाई, बाई, सब ठीक है ना, यहाँ विक्टर की तलाश जोरों पर है, अब तुम जल्दी आपाओगी, यह बस एक सेफ़्टी प्रिकॉशन है, और कुछ नहीं, अभी भी खंद्रा है, होश्या रहना, ठीक है, सुहासिनी को कहीं तो भेज दिया है तुने, एरपोर्ट पे देखा था तुम दोनों को, दो लोगों को एक साथ संभाल नहीं पाया गया, अब अपनी बेटी को समाल रहा है, वहरा दे रहा है, मुझे तू नहीं चाहिए सत्या, तेरी बेटी चाहिए, मेरा भी वक्त आएगा, वक्त बदला लेने का, और जब वो वक्त आएगा, मैं सब को मार दालूगा, आनन, सेलवम, सेलवम, कर देप्प्त वस्चा कि तीन चाहिए, मैं समाल, सेलवम, वार टुरिए, सesाथ कर दे जमने वा वक्तां तूकलूई, वार रहा है, अपन्यावाण, कर दिब एकתGeneral है, अचाहिए, वらें पहाँsta, अचाहिए, अचानी शाका है, मुझे मालून है कि यही है क्योंकि मेरे कॉंस्टिबल्स गायब है चल सामने आविक्टर यह क्या है विक्टर ओ चाकू सिर्फ एक चाकू तुझे वार के अंदर तरी बीटी सो रही है न उसे साथ ले जाने आया हूँ सामने के रास्ते से जाओंगा उसे सडकों पे हावारा गुमाओंगा जिन्दगी भर उसे साथ रखोंगा खोब खैल रखोंगा उसका बस कर विक्टर सपने मत देख आजा मैं किस से शादी करने वाली हूँ पता है वो तुझे ढूंडता वो आएगा और तुझे कमारेगा ऐसा कहा था उसने इतनी खुबसूरत थी ना वो उसके मरत ही दूसरी रड़की रूली तुने अपने लिए घलत बात इमानिका को तुने कैसे मारा था बस ये बता दे फिर मैं उसके सपने को सर्चाई में बतल दूँगा बादा करता हूँ मैं तो सुचता था कि उस औरत को मारना नहीं चाहिए था लीजा को पर अब लगता है उसे मारना सही धाना चला खेल खत्म करते हैं या तो तेरी सांसे चलेंगी या मेरी वार कर कर दो प्रादा बादा बादा प्रोडूँ प्रोषच व लीजा प्रूब कियां भए तब हमता है фот उत पर दो हम एट ईब थिम procedural आपापाँ लाएक लाएक आपापाँ इस्वाराई टgebनों खौograph आ कि यदके खेना भी वे! अच्छे आदमी और बुरे आदमी के बीच के छगड़े में जो जीतता है वही अच्छा कहलाता है हारने वाला हमेशा बुरा ही बनता है कल मेरी मौत का कुछ बदला लेगा तो वो अच्छा कहलाएगा